नमस्ते and welcome to daybydayclasses। आपका daybydayclasses में दिल से स्वागत है। आज हम लोग 10th class के, चाहे आप स्टैंडर्ड में हो या बेसिक्स mathematics ले रखी हो, तो मैं आपको ये बताऊंगा कि जो आपके mcq questions आते हैं 15th, उसको आपको ट्रिक के साथ कैसे सॉल्व करना है। आपको एक नंबर के लिए पूरे प्रोसेस को फॉलो करने की जरूरत नहीं है, आपको हल्का सा दिमाग लगाना है और अल्टरनेट तरीके से सोच के करेक्ट आंसर तक आप आ सकते हो। तो मैं आज आपको यहाँ पे कुछ क्वेश्चन करके दिखाऊंगा, तब आपको आइडिया लग जाएगा कि जल्दी जल्दी कैसे mcq को टिक करके आगे बढ़ना है। ठीक है सरकार, 15 क्वेश्चन तेरे नाम। देखिए जरा एक सवाल को पहले हम पकड़ेंगे, उसको बात करने की कोशिश करेंगे। सवाल क्या कहता है? कहता है an, an unbiased dice is thrown once, the probability of getting a number between 2 and 6. सबसे पहले समझ ले अनबाइस्ड डाइस क्या होता है। अनबाइस्ड डाइस का मतलब होता है कि जिसमें दोनों चीजें हेड और टेल आने की दोनों की अगर Probability इक्वल है। आपने वो शोले मूवी देखी है, उसमें हमेशा जो अमिताभ बच्चन साहब होते हैं एक कॉइन को टॉस करते हैं, हर बारी एक ही आ जाता है, तो वो बाइस्ड डाइस है कि जो चाहते हो वही आए। This is called biased dice. Unbiased क्या होता है सर? जिसमें दोनों की आने की Probability बराबर है, कुछ भी आ सकता है, हमें नहीं पता। ठीक है सरकार, वही कहता है, तो अनबाइस्ड डाइस उसे बोलते हैं जिसमें कुछ भी आ सकता है, हमें नहीं पता हो सकता। कहता है the Probability of getting, एक आपने डाइस को थ्रो, डाइस मतलब जानते हैं जिससे आप लोग सांप सीढ़ी खेलते हो ना, वो डाइस होता है। और डाइस में कितने नंबर होते हैं बाबूजी? 1 2 3 4 5 और 6 नंबर होते हैं, 1 से 6 तक के नंबर हैं। कहता है the Probability of getting a number between 2 and 6। मैंने कहा था Probability निकालते वक्त हमेशा यहाँ पे लिखना है पी, जिसकी Probability चाहिए उसे ब्रैकेट में डाल दो। तो हमें किसकी Probability चाहिए? 2 से 2 बिटवीन 6, 2 और 6 के बीच की Probability चाहिए। तो जो चाहिए उसे ऊपर लिखो, टोटल नीचे लिखो। तो हमें 2 से 6 के बीच के नंबर चाहिए। क्या चाहिए मुझे? 2 से 6 के बीच का नंबर चाहिए। तो अब देखो जरा 2 से 6 के बीच का नंबर, 2 से 6 के बीच का नंबर कितने नंबर हो गए बाबूजी? 3 नंबर हो गए। तो जो चाहिए उसे ऊपर लिख दो। टोटल कितने नंबर है? टोटल कितने नंबर है? 6, तो 6 नी-, नीचे लिख दो, कैंसिल कर दो, 1 अपॉन में 2। ठीक है, तो 1 अपॉन में 2 will be the your correct option. तो देख लो 1 अपॉन में 2 ये रहा, यही हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है सरकार, mcq करने का एक और तरीका सुन ले। हमेशा mcq करते वक्त तेरा आंसर वही होगा जो दो आंसर आपस में सिमिलर हों। जरा यहाँ पे देख, क्या कहा मैंने, हमारा आंसर वही होगा जो आंसर आपस में सिमिलर हो। देखिए यहाँ पे भी ऊपर वन है, यहाँ पे भी ऊपर वन है, यहाँ पे ऊपर टू है और यहाँ पे ऊपर टू है, तो जो आपस में सिमिलर होंगे ज्यादातर वही हमारे आंसर होने की Probability होती है। ठीक है सरकार, बट इस क्वेश्चन के लिए जो हमारा correct answer will be one by two करके मैंने यहाँ पे दिखा दिया था। अगला सवाल ये रहा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। जरा इस क्वेश्चन को आप देखिए कैसे करना है जल्दी जल्दी। उसे कहता है a pair of equation this and this has unique solution, infinite many solution, no solution, exactly two solution. आपको याद है ना दर्द में कि अगर कभी भी a अपॉन में a two must be equal to b one upon में बी टू और must be equal to c one upon में सी हो जाते हैं तो हम इसे कहते हैं coincident line, infinite solution. This is called coincident की कंडीशन है। लेकिन अगर ए वन अपॉन में ए टू इक्वल हो जाए, इसे कहते हैं कोइंसिडेंट लाइन। कोइंसिडेंट लाइन क्या होती है? जब एक लाइन दूसरे लाइन के ऊपर होती है, this is called coincident line और मैनी सॉल्यूशन। लेकिन अगर कभी क्या हो जाए सर, अगर कभी ऐसा हो जाए कि ए वन अपॉन में ए टू, क्या कहा मैंने, अगर मैं कहता हूं कि ए वन अपॉन में ए टू इक्वल है बी वन अपॉन में B two but does not equal to C one upon में सी टू, ध्यान से देख ले, ध्यान से देख ले, ठीक है सर, क्या कहा मैंने कि ये इक्वल नहीं है, तो this is condition for parallel line. क्या होती है? पैरेलल लाइन की कंडीशन है ये। कौन सी कंडीशन है? पैरेलल लाइन की। और आपको पता है सर, जब कभी भी ऐसी कंडीशन आती है पैरेलल लाइन की, इसमें नो सॉल्यूशन, इसमें नो सॉल्यूशन, ठीक है, तो this is called no solution, इस केस में नो सॉल्यूशन आएगा। और तीसरा एक केस आता है, तीसरा एक केस आता है, मैं आपको यहीं पे बता देता हूँ तीसरे इस केस में क्या करना होता है आपको, आप नोट कर लीजिए इस केस को भी। तीसरा केस होता है कि जब ए वन अपॉन में A two does not equal to B one upon में B two, this is called intersecting line. कौन सी लाइन होती है? इंटरसेक्टिंग लाइन होती है, ठीक है सर। तो आपको तीन केसेस याद रखने थे, ए वन अपॉन में A two does not equal to B one upon में B two, intersecting line, one solution, A one upon में A two equal to B one upon में B two but does not equal to C one upon में C two, parallel line, no solution. तो हम देखते हैं ये दोनों इक्वेशन में क्या होता है और उस हिसाब से हम अपने आंसर को करेंगे। तो आप जरा इस बात को समझ लीजिए, मैंने आपको बताने की कोशिश करी हुई है। तो अब आप देखिए जरा तीनों कंडीशन तो पहले देख लेते हैं। इक्वेशन क्या है, एक्स टू वाई प्लस में फाइव इक्वल टू में जीरो है। दूसरी इक्वेशन है मेरे पास माइनस का थ्री माइनस का सिक्स वाई प्लस में वन इक्वल टू में जीरो। तो अब ध्यान से देखिए, इसका ए वन, इसका जो ए वन होगा ना सर, इसका जो ए वन होगा, इसका जो ए वन होगा, इसका कॉफिशिएंट वही है ए वन, तो ए वन अपॉन में ए टू अब देखते हैं जरा बी वन अपॉन में बी टू, तीसरा देखते हैं सी वन अपॉन में सी टू। तो अब देखो जरा कैंसिल आउट करो, टू वन जा टू, टू थ्री जा सिक्स, इसका मतलब ए वन अपॉन में ए टू तो इक्वल हो गया बी वन अपॉन में बी टू को, देखो ना ये इक्वल हो गया, बट फाइव अपॉन में वन के इक्वल थोड़ी ना है, वन अपॉन में माइनस का थ्री, मतलब ए वन अपॉन में ए टू इक्वल है बी वन अपॉन में बी टू के, but does not equal to C one upon में सी टू। तो ये क्या, ये कौन सी कंडीशन होती है sir? This is called parallel condition. कौन सी कंडीशन? Parallel condition. और पैरेलल कंडीशन में आपको पता है क्या होता है? नो सोल्यूशन। तो no solution will be your answer. ये आपको ध्यान में एक नंबर का इसमें से क्वेश्चन जरूर आएगा आपके पेपर में। अगला सवाल जरा देखिए, दसवीं वाले होंगे तो समझ जाएँगे। अगला सवाल एकदम ध्यान से, उसने क्या कहा है, कहता है the coordinate of a mid point. कभी भी अगर यहाँ पे दो कोऑर्डिनेट दे दे, एक ऐसी लाइन दे दे, क्या दे दे लाइन, और यहाँ पे दे दे एक्स वन और इसका दे दे वाई वन, और इसका दे दे एक्स टू और इसका दे दे वाई टू। अगर कभी भी ऐसा दे रखा हो और मिड पॉइंट पूछता हो, मिड पॉइंट पूछता हो, कौन सा पॉइंट, मिड पॉइंट पूछता है, तो बहुत आसान होता है। जो इसका मिड पॉइंट होगा सर, इसका जो मिड पॉइंट होता है कुछ नहीं, x का होगा एक्स वन प्लस में x two divide by two, और y का हो जाएगा y one plus y two divide by two. ये दोनों क्या निकल के आ जाएँगे, ये दोनों निकल के आ जाएँगे कोऑर्डिनेट। किसके कोऑर्डिनेट? मिड पॉइंट के कोऑर्डिनेट निकल के आ जाएँगे। ये मिड पॉइंट के लिए फॉर्मूला है, ठीक है। अब उसने कहता है कि the coordinate of a mid point of line segment, उसने एक लाइन दे रखी है ऐसे करके, और उसका, अरे उसने तो यही दे दिया सर, इसका दे दिया एक्स वन, इसका दे दिया है वाई वन, इसका दे दिया है एक्स टू, इसका दे दिया है वाई टू। तो कहता है इसके जो मिड पॉइंट पे होगा उसके कोऑर्डिनेट बता दीजिए। तो अभी तो मैंने बताया था इसके कोऑर्डिनेट क्या होंगे, x one x two, x one plus में x two divide by two, और वाई का क्या होगा, y one plus y two divide by two will be the coordinate of a mid point. देख लो किसमें है, इसमें तो x one x two divide by y one y two divide by two. देखिए यही वाला करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। कैसे पता चला मुझे, इधर देख लो, ये तो माइनस है, माइनस कभी नहीं होता, माइनस कभी नहीं होता, और एक्स वन वाई वन नहीं होता, ये गलत है। X one x two upon में two, y one y two upon में टू। मिड पॉइंट के लिए यही फॉर्मूला होता है, ध्यान से समझ लीजिए। अगला सवाल है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, कहता है पी डिनोटेड द Probability. हमेशा याद रख, Probability के लिए तुझे चैप्टर में बता दिया था, Probability के लिए तुझे चैप्टर में बताया था, क्या बताया था सुन।
क्या बताया था सुन ले, यही एक ही चीज बताई थी तुझे कि हमेशा Probability जीरो से बड़ी होगी, वन से छोटी होगी, हमेशा Probability जीरो से बड़ी होगी, वन से छोटी होगी। तो देख ले, जीरो से बड़ी है और वन से छोटी है, ये रहा ऑप्शन, तो ये रहा, हमेशा Probability जीरो से बड़ी होगी, वन से छोटी होगी, यही रहेगा। ठीक है सरकार, अगला सवाल ये रहा। ठीक है, ये भी हो गया है। अब ये भी देख लीजिए जरा, क्वेश्चन को पढ़िए वरना बेहोश हो जाएँगे। The maximum value of a cone that can be curve out of a hemi solid hemisphere. देख ले, कहता है एक सॉलिड हेमिस्फेयर बना ले, ये रहा कटोरा जिससे भीख मांगते हैं। अब ये देख लो, अगर ये रहा तो इसका रेडियस कितना, ये हेमिस्फेयर है, इसका रेडियस कितना है बाबूजी, आर। क्या दे दिया इसने, आर दे दिया। उसने क्या कहा, इस हेमिस्फेयर से हमें क्या काट के निकाल देना है, कोन। कोन, कोन आइसक्रीम खाई है ना किसी के साथ, वही कोन काट के निकालेंगे बाबूजी। तो आप अगर कोन इसमें से काट के निकालेंगे तो देखिए क्या होगा, कुछ ऐसा ही कोन आप काट के निकाल पाएँगे, देखिए तो सही सर, और इसका यही है। तो आप यही तो कोन काट के निकाल सकते हैं एक हेमिस्फेयर में से, ऐसा ही कोन कट के निकल जाएगा। तो कहता है the maximum value of a cone that can be curve out, मतलब एक हेमिस्फेयर से सबसे बड़ा से बड़ा कोन कितना बड़ा काट के आप निकाल सकते हो। तो आप ये देख लो, कोन जो हेमिस्फेयर का रेडियस होगा वही कोन का भी रेडियस होगा। और जो हेमिस्फेयर के लिए देखिए सर्कल के लिए, जो हेमिस्फेयर के लिए ये जो लाल वाली रेडियस होगी वही कोन के लिए हाइट का काम करेगी। इसका मतलब कोन का height must be equal to the radius. हाँ या ना, देखना मेरे लाल, ये रहा हेमिस्फेयर है ना। अब ये रेडियस होगा कि नहीं, हाँ या ना। अगर ये रेडियस है तो ये भी तो रेडियस ही होगा, ये रेडियस हो गया, बात तो सही है। अगर ये भी रेडियस है और ये भी रेडियस है तो इसी में से ही तो मैं कोन काट के निकालूँगा। तो जब मैं इसी में से कोन काट के निकालूँगा तो ये रहा कोन, ये रहा कोन, तो ये भी तो रेडियस ही थी और ये भी रेडियस थी। तो जो कोन की हाइट होगी वही कोन, मतलब जो हेमिस्फेयर का रेडियस होगा वही कोन की हाइट हो जाएगी। तो आपको कुछ नहीं करना। आप बताइए कोन का वॉल्यूम क्या होता है? कोन का वॉल्यूम होता है one by three pi R square into में एच होता है कोन का वॉल्यूम, सुन ले ठीक है, कोन का वॉल्यूम यही है ना, वन अपॉन में three pi R square into में एच। लेकिन हुआ क्या है, रेडियस बराबर हो गई है हाइट के, तो एच की जगह तू क्या डाल देगा, अरे बोल तो देना, एच की जगह क्या डाल देगा, आर डाल देगा। तो इधर आर, तो क्या हो जाएगा one by three pi आर दो और एक आर का क्यूब, तो ढूंढ लो one by three pi R cube, ये रहा ऑप्शन में करेक्ट ऑप्शन। ठीक है, हमेशा याद रखो वही ऑप्शन आपका करेक्ट होगा जो दो ऑप्शन आपस में सिमिलर हों। तो देखना ये तो एकदम अलग है, हमसे ना हो पाएगा। टू बाई थ्री कहीं नहीं, टू बाई थ्री देख यहाँ पे वन बाई थ्री, यहाँ पे भी वन बाई थ्री, आपस में सिमिलर है ना, इन्हीं दोनों में से उत्तर होगा और उत्तर होगा तेरा सी। तुझे बता दिया क्यों। ठीक है सर, अगला सवाल आपके लिए कहता है, ठीक है आ जाओ, चलें, चलो सर आ जाओ, एक ही बार मोहब्बत होगी। तो आगे आप देखो जरा, कहता है आ डाइस इज थ्रोन, आप डाइस देते जिससे सांप सीढ़ी खेलते थे सर बचपन में। Two dice are thrown together, दो दो डाइस हम आज फेंकेंगे, ठीक है। The probability of getting the same number on both the dice, कहता है दो डाइस फेंका, आपको वो चाहिए कि दोनों डाइस पे सेम नंबर आ जाए, दोनों डाइस पे सेम। जैसे मान ले कि ए, ए, एक, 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 एक यहाँ कोई कन्या है तो उसने भी एक डाइस फेंका, और यहाँ पे कोई एक नर है उसने भी एक डाइस को फेंका है, ठीक है सर। अब देखिए जब वो कहता है एग्जामिनर कि इसके डाइस पे भी वही नंबर आए जो इसके डाइस पे आ जाए, तो हो सकता है दोनों पे वन वन आ जाए, हो सकता है दोनों पे टू टू आ जाए, हो सकता है थ्री थ्री भी आ जाए, हो सकता है फोर फोर भी आ जाए, हो सकता है फाइव फाइव भी आ जाए, और हो सकता है लास्ट में सिक्स सिक्स भी आ जाए। तो अब हो सकता है सिक्स सिक्स भी आ जाए। तो बस यही हमें चाहिए। तो अब आप बताओ कितनी पॉसिबिलिटी है, कितनी पॉसिबिलिटी है? हो सकता है दोनों के पे वन वन आया हो, two two three three four four five five या सिक्स सिक्स आया, तो कितने नंबर हो जाएँगे? एक दो तीन चार पांच छह, तो टोटल छह नंबर हो सकता है आ जाए। तो आप इसे लिखोगे कैसे, लिखोगे कैसे, ध्यान से देख ली, तुझे समझ में आया भी कि नहीं आया पर पता नहीं, पर मुझे आया। इधर इधर देख ले, हो सकता है दोनों पे वन वन आए, हो सकता है टू टू आए, हो सकता है थ्री थ्री आए, यही चाहिए, दोनों पे सेम सेम नंबर, दोनों पे सेम सेम नंबर, यही मुझे चाहिए। लेकिन टोटल पॉसिबिलिटी कितनी है जब दो डाइस को फेंकते हैं, तो टोटल थर्टी सिक्स पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं। तो Probability मुझे चाहिए same number on both the dice, same number on both the dice, probability of ये लिखे, जो चाहिए उसे ऊपर लिख डाल, जो चाहिए उसे ऊपर लिख ले एक बार, जो चाहिए ऊपर। तो कितने नंबर आ गए, एक दो तीन चार पांच छह नंबर, जो चाहिए वो ऊपर। टोटल पॉसिबिलिटी कितनी, दो डाइस फेंकेगा तो थर्टी सिक्स पॉसिबिलिटीज, थर्टी सिक्स नीचे कैंसिल कर दे, सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स सिक्स जा thirty six, one by six will be your option, one by six will be your option, one by six will be your option, ये रहा वन बाई सिक्स। ठीक है सर, One by six will be your option. तो रहा, ये रहा वन बाई सिक्स, ठीक है। ये आप नोट कीजिए ध्यान से, जो चाहिए वो ऊपर, टोटल नीचे, ज्यादा दिमाग नहीं लगाना आपको वहां पे, ठीक है। अगला कहता है, ध्यान से समझिए प्लीज, कहता है if two is the root of the equation, हमेशा याद रख ले, अगर किसी इक्वेशन की कोई रूट हो, अगर कोई इक्वेशन की कोई रूट हो तो वो उसका रूट उस इक्वेशन को सेटिस्फाई करता है। क्या मतलब है इसका? मतलब है, मान ले देख, जैसे एक ये इक्वेशन लिखी है उसने, उसने कहा है इस इक्वेशन का, इस इक्वेशन का रूट है, इस इक्वेशन का रूट क्या है, दो है। देख पढ़ लेना, if two is the root of the equation, अगर, अगर दो इस इक्वेशन का रूट है ना, तो दो की वैल्यू अगर तू इस इक्वेशन में पुट करेगा तो इसका लेफ्ट हैंड साइड बराबर हो जाएगा इसके राइट हैंड साइड के। यही मतलब होता है रूट का। रूट का मतलब है कि ये रूट अगर इसमें तू पुट करेगा, लेफ्ट और राइट आपस में इक्वल हो जाएंगे। तो उसने खुद बोला कि दो इसका रूट है, तो मैं इसमें पुट करूंगा, तो जैसे ही दो इसका रूट होगा तो मैं इसमें पुट करूंगा तो क्या आ जाएगा, x की जगह ही मैं पुट करूंगा सर। तो ध्यान से देखिए मैंने पुट कर दिया है x की जगह, तो क्या आ जाएगा आप समझ लीजिए जरा। तो क्या आएगा, तो ये हो जाएगा सर फोर और ये हो जाएगा टू बी प्लस में ट्वेल्व। अभी देखिए बारह और चार सोलह, तो टू बी इक्वल टू में माइनस का सोलह, और यहाँ से बी की वैल्यू निकालेंगे तो क्या आएगा, माइनस का सोलह डिवाइड बाय टू, ये हो जाएगा माइनस का आठ, ठीक है। तो बी की वैल्यू क्या निकल के आ गई, माइनस का आठ। तो बी की वैल्यू जरा यहाँ पे रख लीजिए, माइनस का आठ। आगे क्वेश्चन क्या कहता है, अगर कहता है two is the root of this equation and the equation has the equal root, और कहता है एक और उसने इक्वेशन दे रखी है, उसने कहा इसके रूट्स आपस में इक्वल हैं, तो ये इक्वेशन है, जरा समझिए। आपको मैंने पहले भी कहा था अगर कभी भी दो इक्वेशन के रूट आपस में इक्वल हो जाए तो उसमें ये फॉर्मूला लगता है B square minus four A C equal to में जीरो, तो बस लगा दो ये, ठीक है सर। लेकिन देखिए b है ना, ये रहा b, और b की वैल्यू तो हम निकाल के लाए हैं माइनस एट, तो इसमें माइनस आठ डाल दीजिए, तो माइनस एट का स्क्वायर माइनस फोर, ए कितना है, coefficient of x square will be a, c कितना है, क्यू है ना, देखिए ये क्यू दे रखा है, ये क्यू है क्वेश्चन में, और इक्वल टू में यहाँ पे जीरो है। तो बस अब आप एट का स्क्वायर करेंगे तो सिक्सटी फोर माइनस में फोर क्यू इक्वल टू में जीरो, तो यहाँ से आप क्यू की वैल्यू निकाल लीजिए, ठीक है ना। तो इधर हो जाएगा माइनस का फोर क्यू और यहाँ पे हो जाएगा माइनस में सिक्सटी फोर, ठीक है। अब यहाँ से क्यू की वैल्यू क्या आ जाएगी, माइनस में सिक्सटी फोर अपॉन में माइनस में चार, माइनस से माइनस खल्लास हो जाएगा, तो इसे काट दीजिए। जैसे आप कट करेंगे टू टू जा फोर, टू थ्री जा सिक्स, टू टू जा फोर। मैं इसे थोड़ा सा स्पेस में कट करता हूँ ना, अदरवाइज थोड़ा सा आपको तकलीफ हो जाएगी। ठीक है, अभी आप देखिए, ओहो थोड़ा सा दिक्कत है आपके साथ। तो अभी मैंने बताया था ना आपको b की वैल्यू माइनस एट निकल के आ गई थी, तो इसी इक्वेशन में मैंने पुट करना था, तो माइनस एट का स्क्वायर हो जाएगा और फोर ए की वैल्यू कितनी आ गई, कॉफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर यहाँ से ले लेंगे, क्योंकि ये इक्वेशन गिवन है ना आपको बी एक्स प्लस में क्यू इक्वल टू में जीरो, तो फोर ए और सी की वैल्यू क्यू है इक्वल टू में यहाँ पे जीरो है, तो ये हो जाएगा सिक्सटी फोर प्लस का और ये हो जाएगा फोर क्यू इक्वल टू में जीरो, तो minus four Q equal to कैसे रहने दीजिए, इधर माइनस का सिक्सटी फोर माइनस से माइनस खलास हो जाएगा, क्यू की वैल्यू क्या आ जाएगी सिक्सटी फोर अपॉन में चार, चार से काट दीजिए चार कम चार, और दो इधर चला जाएगा चार छह चौबीस, तो क्यू की वैल्यू कितनी निकल के आ जाएगी सर सिक्सटीन। तो बस उसने क्यू की वैल्यू ही पूछी थी, तो क्यू की वैल्यू ये रही सिक्सटीन। कुछ भी नहीं करना, इस टू को इसमें डालना है, बी की वैल्यू निकल जाएगी, इसमें बी की वैल्यू डाल दीजिए, आंसर आ जाएगा। और उसने कंडीशन दे रखी इक्वल रूट्स, और आपको पता है जब कभी भी इक्वल रूट होता है तो B square minus four A C equal to में जीरो का फॉर्मूला यूज करते हैं। देखिए मैंने यही यूज किया हुआ है। ठीक है सर, ओके। अगला सवाल पे आते हैं, देखते हैं। फिर उसने मस्त सवाल पूछा है, अब आप एक बार और समझ लीजिए जरा, है ना। ओके, अब एक बार और समझिए। कहता है इफ द इक्वेशन, ये आपको कोई इक्वेशन गिवन है, कहता है if this equation has equal roots, अभी तुझे कहा था जब कभी भी इक्वल रूट हो, जब कभी भी इक्वल रूट हो, जब कभी भी इक्वल रूट हो तो B square minus four A C zero होता है। तो बस अब याद रखिए बी की वैल्यू क्या होती है, बी की वैल्यू वही होती है सर, बी की वैल्यू वही होती है जो एक्स के अलावा बचेगा वो हमारा बी होता है। तो बी है यहाँ पे सिक्स के, क्योंकि बच्चे यही गलती करते हैं, उन्हें लगता है सिक्स इज आ बी, नहीं सर सिक्स के इज आ बी, क्योंकि एक्स के अलावा जो वैल्यू बचेगी वही बी है। तो B square minus four A क्या है sir, coefficient of x square, तो नाइन, सी क्या है सर, सामने लिखा हुआ है फोर, ये रहा सी इक्वल टू में जीरो हो जाएगा, तो ये हो जाएगा थर्टी सिक्स के स्क्वायर और ये हो जाएगा इक्वल टू में सर सबको उधर लेके चल चलिए फोर इंटू में नाइन इंटू में फोर, आप मल्टीप्लाई करके भी ले जा सकते हैं, मैं डायरेक्ट लेके चला गया हूँ, कौन इतनी मेहनत करेगा। ठीक है सर, तो इधर देखिए अब के की वैल्यू चाहिए ना, तो मैं यहीं पे निकाल देता हूँ सर, अगर आपको ये इट्स विजिबल टू यू, अगर आपको यहाँ पे दिखेगा तो, तो के स्क्वायर इक्वल टू में क्या आ जाएगा सर, फोर इंटू में नाइन इंटू में फोर अपॉन में थर्टी सिक्स। ठीक है, अब नाइन फोर जा थर्टी सिक्स, तो थर्टी सिक्स से थर्टी सिक्स कैंसिल हो जाएगा, तो के स्क्वायर की वैल्यू क्या निकल के आ जाएगी, के स्क्वायर की वैल्यू निकल के आएगी फोर। और आपको तो पता ही है के की वैल्यू निकालने के लिए अंडर रूट फोर करना पड़ेगा, और अंडर रूट फोर की वैल्यू क्या होती है, plus minus two. Under root four की वैल्यू के देखिए के स्क्वायर इक्वल टू में फोर, स्क्वायर इधर जाके अंडर रूट हो जाएगा और अंडर रूट फोर की वैल्यू प्लस माइनस टू हो जाएगी। तो बस अब देख लीजिए के की वैल्यू प्लस माइनस टू कहाँ पे दे रखी है, ये दे रखी है अंडर रूट फोर स्क्वायर, ये रहा plus minus two will be the correct option. ठीक है सरकार, या एक ट्रिक बता दूं, दूसरा ट्रिक आप याद करिए, जब कभी भी ऐसे हो ना और रूट्स पूछा हो तो आप क्या कर सकते हो कि किसी भी रूट्स की वैल्यूज में अगर आप पुट करेंगे और लेफ्ट और आप ऐसे ही करिए, वो ज्यादा बेहतर रहेगा, आप कंफ्यूज ज्यादा हो जाएँगे। ठीक है सरकार, अगले सवाल पे देखते हैं जरा। अब देखिए एक ट्रिग्नोमेट्री का क्वेश्चन, और बच्चों को लगता है क्या मुश्किल का सवाल है, लेकिन सर इजी क्वेश्चन है। उसने क्या कहा हुआ है सर, ध्यान से समझ, उसने कहा है टेन थीटा इक्वल टू में ए अपॉन में बी होता है कि नहीं। आपको जरूर किसी मुझ जैसे देवता इंसान ने बताया होगा कि टेन थीटा को क्या लिख सकते हैं सर, साइन थीटा अपॉन में कॉस थीटा। बस ए अपॉन में बी को ए अपॉन में बी रखो, बस। अब क्या मतलब है, sine theta equal to A, cos theta equal to B. अब मेरे से पूछा क्या है, उसने कहा है ए साइन थीटा प्लस में बी कॉस थीटा की वैल्यू बता दो, अपॉन में ए साइन थीटा माइनस में बी कॉस थीटा की वैल्यू बताओ। अब ध्यान से देखिए, जहां जहां साइन है वहां वहां ए भरिए, ए की जगह तो ए ही रहेगा, ए की जगह तो ए ही रहेगा, ए की जगह तो ए ही रहेगा। ठीक है सर, अब जरा साइन थीटा की जगह आप ए भर दीजिए तो ए प्लस में, और कॉस थीटा की जगह बी भर दीजिए, बी इसकी जगह बी अपॉन में, जहां साइन थीटा है वहां ए भरिए, जहां कॉस थीटा वहां बी भरिए। देखिए इसका प्रोडक्ट क्या हो जाएगा, it will be A square plus में बी स्क्वायर, इधर हो जाएगा ए स्क्वायर माइनस में बी स्क्वायर। बस ढूंढ लीजिए, तो ये प्लस तो स्क्वायर में चाहिए हमें, नी-, ऊपर तो प्लस है तो यहाँ ऊपर माइनस दिया है, D will be the correct option. बस ये आपको याद रखना था। ठीक है सर, आई होप आपको समझ में आ गया होगा। करने को बहुत सारे तरीके हैं, आप आसानी से कर सकते हैं सर।
अगला, हमेशा एक रूल याद रखिए। रूल याद क्या रखना, मैंने आपको पहले भी बताया हुआ था। रूल आपको सिर्फ एक ही, एक ही रूल आपको याद रखना है। मैंने आपको एक चीज भी बताई हुई है, मैंने बात ये आपसे करी हुई थी सर कि अगर कभी भी, अगर कभी भी आपको ये पूछा जाए कि दो नंबर का ए इंटू में बी मस्ट बी, किसी भी दो नंबर का प्रोडक्ट हमेशा बराबर है उसी दो नंबर के एच सी एफ इंटू में एल सी एम के। हमेशा याद रखिए रूल, किसी भी दो नंबर का प्रोडक्ट उसी के एलसीएम, उसी के एलसीएम, उसी के एचसीएफ के बराबर। हमेशा इसी के ऊपर सवाल पूछेगा। देख सवाल ने क्या पूछा है, वो कहेगा कि सवाल ने क्या पूछा, जरा उसको देखिए सर। क्वेश्चन ये रहा, क्वेश्चन ने सवाल में पूछा है उसने मेरे से, उसने मेरे से ये पूछा है, कहता है if the LCM of A and 18, कहता है ए और 18 का जो एलसीएम है वो कितना है, 36 है। फिर कहता है and the HCF of A and 18, और ए और 18 का जो एचसीएफ है, एचसीएफ है वो कितना दे दिया है सर, 2 दे दिया है। दो नंबर का एलसीएम दे दिया, दो नंबर का एचसीएफ दे दिया, और मेरे से पूछता है जो ए है ना, ए, ए की वैल्यू बता दो। और अभी तो आपको बताया था सर एक फॉर्मूला, कौन सा फॉर्मूला, किसी भी दो नंबर का प्रोडक्ट हमेशा बराबर है उसी दो नंबर के एचसीएफ इंटू में एलसीएम के। अब आप कुछ मत करो, देख ध्यान से एक बार निगाहों में तो देख ले कौन से दो नंबर हैं। ए है, पहला नंबर ए है, दूसरा नंबर 18 है, किसके बराबर होगा, उसी के एचसीएफ। एचसीएफ कितना है देख, 2 है तो 2 भर दे। एलसीएम कितना है, 36 है तो 36, क्योंकि एचसीएफ इक्वल टू में एलसीएम था। अब बस, अब आपको करना कुछ नहीं है। अब आप देख लो ए की वैल्यू निकालनी है तो ए की वैल्यू कैसे निकलेगी, 2 अपॉन में 36 अपॉन में 18, तो 18 दूनी 36, 2 को 2 से मल्टीप्लाई करोगे तो 4, ए की वैल्यू कितनी निकल के आ गई, 4। ये रहा ऑप्शन। ठीक है सरकार, इसी के ऊपर एक सवाल जरूर पूछेगा, आड़े टेढ़े मेढ़े करके जरूर पूछेगा। अगर तू टेंथ में है तो देख इसको पक्का पूछेगा और पेपर में तेरे से होएगा, लेकिन तभी जब आप ध्यान से समझेंगे इस रूल को तब। ठीक है सर, अगला सवाल है, जरा आप समझ लीजिए एक बारी। ओहो हो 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 हो, अगला सवाल ये रहा। ठीक है, कहता है P, ध्यान से सर अगर आप पढ़ेंगे तभी समझे। कहता है if P is the mid point of a line segment joining this and this, कहता है एक यहाँ पे Q है और एक यहाँ पे R है, कोई बात नहीं, ये रहा Q और ये रहा R, तो इसके R का पॉइंट क्या है, 2 3 है, और इसका देखिए, इसका देखिए, इसका है माइनस सिक्स और फाइव है। कहता है इन दोनों पॉइंट के बीच में, एक पॉइंट है जिसका नाम है पी, पी फॉर पैरेट, तो पी के भी कोऑर्डिनेट उसने दे दिया है ए अपॉन में थ्री और ये फोर है, ठीक है। कहता है ये दोनों लाइन सेगमेंट है और ये कोई मिड पॉइंट है। याद आया मिड पॉइंट का फॉर्मूला शुरू में ही आज बताया था। अगर ये मिड पॉइंट है, ये सारे क्वेश्चन मॉक samplepaper के हैं बोर्ड वाले, ध्यान से कर ले इसको। तो कहता है अगर P is the mid point है तो ए की वैल्यू बताइए। अभी मैंने बताया था अगर कभी भी किसी भी दो नंबर के, अगर किसी भी दो कोऑर्डिनेट का मिड पॉइंट कैसे निकालते हैं, तो आपको पता है ना, अभी मैं यहाँ पे फॉर्मूला लिखूं, मिड पॉइंट का फॉर्मूला कैसे लिखते हैं। अगर x निकालना हो तो x1 और x2 divide by two, और y coordinate निकालना हो तो क्या y1 plus में y2 divide by two, बस यही आपको करना था। तो आप क्या करेंगे, यही करेंगे जो आपको करना होगा, ठीक है सरकार। तो अब आप क्या करेंगे जरा इसको समझिए, ठीक है। तो ये रहा आपका कॉन्सेप्ट। अब इसी कॉन्सेप्ट को ऊपर आपको मैं ये बता देता हूं। तो अब देखिए जरा, अ, हम क्या करेंगे इसको, अब, अ, इसमें क्योंकि निकालना है इसके आंसर्स को, तो आप इसको जरा एक बार समझिए, क्योंकि जगह चाहिए ना सर, इसीलिए मैं इसको थोड़ा सा मिटा रहा हूँ। देख लीजिए यहाँ पे अब कहता है ये x1 है, तो x1 को x1 की जगह लिख दीजिए। कैसे निकलेगा, तो माइनस सिक्स प्लस में माइनस का टू डिवाइड बाई टू, और y का क्या आएगा, y का तो सर फोर है, तो फाइव प्लस में three divide by two. y का तो निकालना ही नहीं है ना हमें, x की a की ही वैल्यू निकालनी, y का तो गिवन है, तो आप इसे छोड़ दीजिए, y का निकालने की जरूरत नहीं, x पे ही काम कर लेते हैं अपन लोग। तो इसका क्या हो जाएगा सर, देखिए माइनस का छः और प्लस इंटू में माइनस will be minus का टू डिवाइड बाई टू, तो ये हो जाएगा माइनस का एट डिवाइड बाई टू, ये हो जाएगा माइनस का फोर। तो क्या आ जाएगा, इसकी वैल्यू आएगी ए अपॉन में थ्री इक्वल टू में माइनस का फोर, ये इधर डिवाइड में इधर जाके मल्टीप्लाई में हो जाएगा सर, तो ए की वैल्यू आ जाएगी माइनस का ट्वेल्व, फोर थ्री जे ट्वेल्व, तो माइनस का ट्वेल्व ए का वैल्यू आएगी। ये रही इसकी वैल्यू, ठीक है सर। अगला सवाल, ठीक है, अब जल्दी से देखो क्या क्या कहता है। आ, कहता है for the given frequency distribution the lower limit of modal class, तुझे बताया था ना मॉडल क्लास वही होती है जिसकी फ्रीक्वेंसी सबसे ज्यादा हो उसे मॉडल क्लास बोलते हैं। जिसकी फ्रीक्वेंसी सबसे ज्यादा हो उसे मॉडल क्लास, किसकी फ्रीक्वेंसी ज्यादा है, पंद्रह के ज्यादा है तो उसे मॉडल क्लास। उस मॉडल क्लास की लोअर लिमिट, ये रही मॉडल क्लास की लोअर लिमिट क्या है, अस्सी है, तो अस्सी पे आंसर टिक कर दे, आगे बढ़ जा। इसमें क्या बड़ी बात है सर, हो गया ना। अगला सवाल ये रहा आपके लिए।
सर समझ, देखिए एलसीएम के ऊपर पक्का एक सवाल आएगा और तू उसे कर नहीं पाएगा, लेकिन अगर तू मेरी बातों को समझेगा तो जरूर कर जाएगा। एलसीएम की एक नई डेफिनेशन सुन ले, क्या होती है एलसीएम की डेफिनेशन। एलसीएम अगर कभी भी निकालना हो ना तो आप ध्यान से सुनिए। उसने कहा है मुझे कि टू की पावर थ्री इंटू में थ्री की पावर टू, है ना। मैं यहाँ पे नीचे लिख देता हूँ टू की पावर थ्री इंटू में थ्री की पावर टू और एक और नंबर दिया टू की पावर टू इंटू में थ्री की पावर थ्री। कहता है इन दोनों का मुझे क्या चाहिए, एलसीएम चाहिए। बहुत ध्यान से सुन ले सर, ध्यान से देख, एलसीएम चाहिए ना इसका। तो हमेशा याद रख एलसीएम वो नंबर होता है, एलसीएम वो नंबर होता है, एलसीएम वो नंबर होता है जिस नंबर को ये दोनों नंबर डिवाइड कर देंगे पूरा पूरा। ठीक है, एलसीएम क्या होगा, किसी भी दो नंबर का, किसी भी दो नंबर का एलसीएम वो नंबर होगा ना जिस नंबर को ये दोनों पूरा पूरा क्या कर देंगे, डिवाइड कर देंगे। ठीक है सरकार, आप ध्यान से देखिए तो आप यहाँ पे ऊपर एक ऐसा नंबर लिख दीजिए जिसे ये भी पूरा पूरा डिवाइड कर दे और ये भी पूरा पूरा डिवाइड कर दे। तो आ जाओ जरा इसको पकड़ते हैं। टू की टू इंटू थ्री की पावर में टू, देखो यहाँ पे क्या लिखा है, टू इंटू में थ्री की पावर टू। चेक करते हैं क्या इसे डिवाइड कर पाएगा। देखो यहाँ पे टू कितने हैं, टू की पावर थ्री है, यहाँ पे तो टू अकेला है। तो हमेशा याद रखो ये नंबर, ये वाला नंबर इसे तभी डिवाइड कर पाएगा जब इस वाले नंबर में टू उतने ही हो जितने यहाँ पे टू हो। ये वाला नंबर इसे तभी डिवाइड कर पाएगा जब ऊपर वाले नंबर में उतने कम से कम टू होने ही चाहिए जितने यहाँ पे टू हो। तो यहाँ पे तो एक टू है, यहाँ पे तीन टू है, तो ये नंबर इसे पूरा पूरा डिवाइड नहीं कर पाएगा। तो ऑप्शन नंबर वन तो खल्लास हो गया। ठीक है सर, आप पहले समझ लीजिए कोई भी नंबर किसी भी नंबर को तभी पूरा पूरा डिवाइड करेगा। जैसे आप ऐसे इसको समझिए सरकार, जरा थोड़ा सा आप, मैं आपको समझाता हूँ, है ना। मान लीजिए कोई भी एक ऐसा नंबर आया अपने पास है, ठीक है, ऐसा मान लीजिए मैंने कहा एक मेरे पास एक नंबर है टू की पावर फोर। मैंने कहा टू की पावर फोर किसे डिवाइड कर पाएगा, टू की पावर फोर उसे ही डिवाइड कर पाएगा जिसमें टू की पावर या तो फोर हो या फिर फोर से ज्यादा हो। कोई भी नंबर किसी नंबर को तभी डिवाइड कर पाएगा जब पूरा पूरा, जब उस नंबर में नीचे दिए गए नंबर से संख्या ज्यादा हो।
ठीक है, अगर मैं कहता हूं टू थ्री की पावर फोर को कौन डिवाइड कर पाएगा, तो थ्री की पावर टू नहीं डिवाइड कर पाएगा। ये नीचे वाला नंबर ऊपर वाले नंबर को पूरा पूरा डिवाइड नहीं कर पाएगा। कब डिवाइड कर लेगा, जब यहाँ पे थ्री की पावर में या तो फोर हो या तो फाइव हो या फिर सिक्स हो। नीचे वाले नंबर से ऊपर वाले नंबर में ज्यादा संख्या होनी चाहिए, ये डिवीजन का मतलब है। ठीक है सर, बस अब आप समझ पाएंगे कि मैं क्या बोलना चाहता हूं। अब देखिए दूसरा ऑप्शन में देखिए, इसने कहा हुआ है कि, किस किस का मुझे एलसीएम चाहिए। इ-, इसमें देखिए टू की पावर थ्री है ना, और इसमें थ्री की पावर टू है, और इसमें क्या है टू की पावर टू है, इसमें थ्री की पावर थ्री है। तो अब ये देखिए नीचे वाले नंबर से ऊपर वाले नंबर में ज्यादा संख्या होना चाहिए। इसमें देखिए जरा, इसमें एक ही तीन है जबकि इसमें दो दो तीन है, नहीं होगा, खल्लास। और इसमें देखिए एक ही दो है, इसमें ती-, अ, तीन दो है, तो ये भी नहीं होगा। अब या तो ये या तो ये, जरा इसमें देखो इसमें कितने दो हैं, दो दो है ना इसमें, लेकिन कितने दो हैं, तीन दो हैं, ऊपर में ज्यादा होना चाहिए, तो ये खल्लास हो गया। ऊपर वाला ही नंबर एलसीएम होता है। अब ये देखिए इसमें कम से कम तीन दो है और तीन तीन है, देखो इसमें तीन दो है ना, मतलब ऊपर वाले नीचे वाले में बराबर है, चलेगा, बराबर चलेगा, कम नहीं चलेगा। एलसीएम में नंबर कम नहीं होना चाहिए नीचे वाले से। और यहाँ पे थ्री की पावर थ्री है, यहाँ पे तो थ्री की पावर टू है, तो नीचे कम है ऊपर ज्यादा है, तो यही ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। तो करेक्ट ऑप्शन टू की पावर भी थ्री होगा और थ्री की पावर भी थ्री होगा। कभी भी जब दो नंबर का एलसीएम लेते हैं ना, तो वही नंबर हमारा एलसीएम हो सकता है जो नंबर दोनों नंबर से डिवाइड हो। आप डिवाइड करो, इससे भी पूरा पूरा डिवाइड हो जाएगा और इससे भी पूरा पूरा डिवाइड हो जाएगा। चेक करके देख लो, डिवाइड करके भी देख लो आप अगर चाहोगे। कैसे, टू की पावर थ्री है ना, तो ये भी पूरा डिवाइड होगा और ये भी पूरा, इससे भी पूरा पूरा डिवाइड हो जाएगा। ठीक है सरकार, आगे देखते हैं। आगे असर्शन एंड रीजनिंग है, आ, इसके बाद खत्म हो चुका है सरकार कि <laughs> टोटल फिफ्टीन क्वेश्चंस करने थे, आपने देख लिया होगा, वीडियो भी थोड़ी लंबी बन रही होगी, तो फिलहाल के लिए अभी इतना ही रहने देंगे। आगे वाली वीडियो में जैसे आएगा आपको इसी तरीके से सोच समझ के इन सारे mcqs को अटेम्प्ट करना है। ठीक है सर, तो अगली वीडियो में मिलते हैं और फिर आप तब तक देखते रहिए। थोड़ा, अ, यूट्यूब पे जाइए और DAYBYDAY को एक बार टाइप करके देखिए क्या आता है, आता भी है कि नहीं आता, फिर बताइएगा मुझे। ठीक है सर।